मैं कई दिनों से देख रहा हूँ कि मेरे कुछ बच्चे बात बात पर गुस्सा करते हैं, अपने परिवार से नाराज़ हो जाते हैं, यहाँ तक कि माँ बाप पर भी गुस्सा करते हैं। मैं उनसे बात करना चाहता हूँ कि इतना गुस्सा क्यों? मैं जानता हूँ कि परिस्थितियाँ तुम्हारे पक्ष में नहीं हैं, तुम अपने आप को कमज़ोर और हारा हुआ महसूस कर रहे हो, तो क्या गुस्सा करने से परिस्थितियाँ ठीक हो जाएंगी? नहीं, और भी ख़राब हो जाएंगी। अगर तुम शांत मन से समस्या का समाधान ढूंढोगे तो तुम्हें हल मिल जाएगा। कोई भी कारण हो, कोई भी बात हो, चिढ़ो मत, गुस्सा मत करो, ज़ोर से मत बोलो, मन को शांत रखो, विचार करो और फिर निर्णय लो। आवाज़ से आवाज़ नहीं मिटती, बल्कि चुप्पी से मिटती है। अगर कोई आपकी बात नहीं समझता तो आप अपनी आवाज़ ऊंची ना करके समझाने का तरीका बदलें। क्रोध में मनुष्य अपने मन की बात कहने की बजाय दूसरे के हृदय को ज़्यादा दुखाता है। हमेशा सोच कर बोलिए, क्योंकि बोलने से पहले शब्द आपके गुलाम होते हैं और बोलने के बाद आप शब्द के शब्दों के दांत नहीं होते, पर जब शब्द काटते हैं तो दर्द बहुत होता है। कभी-कभी घाव इतने गहरे हो जाते हैं कि जीवन समाप्त हो जाता है, परंतु घाव नहीं भरते। जब भी बोलो मीठा बोलो। तुम्हारे दो पल का गुस्सा रिश्तों में खटास पैदा कर देता है, जबकि बाद में तुम्हें पछतावा होता है, पर समय हाथ से निकल जाता है। अगर तुम्हें सामने वाले की किसी बात पर गुस्सा आता है तो उस समय तुम्हें अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना चाहिए। मैं जानता हूँ ऐसा करना तुम्हारे लिए मुश्किल होगा, तुम्हारा दिल उसी समय प्रतिक्रिया देना चाहेगा, पर उस समय बात खराब हो जाती है, रिश्तों में खटास आ जाती है। अगर तुम उस समय जवाब ना देकर थोड़े समय बाद अपनी प्रतिक्रिया दोगे तो बात नहीं बढ़ेगी, रिश्तों में खटास नहीं आएगी, सामने वाले को तुम्हारी बात समझ आ जाएगी। रिश्तों में हमें एक दूसरे को हराना नहीं, बल्कि एक दूसरे को समझाना होता है। यही एक रिश्ते का आधार है। मेरे बच्चे, तुम्हारे गुस्से के कारण मैं भी तुम्हारे नज़दीक नहीं आ पा रहा, जबकि तुम नेक दिल के हो। तुम्हारे मन में किसी के लिए कोई बुरा नहीं, पर तुम गुस्सा बहुत करते हो। अपने इस गुस्से को शांत करो ताकि तुम्हारे ज़िंदगी की परिस्थितियाँ ठीक हो जाएं और मैं भी तुम्हारे लिए काम कर पाऊँ। अपने बाबा का कहना मानो और आज से अपने गुस्से पर काबू करना सीखो। खुश रहो।